Hello everyone, welcome back to my channel. Guys कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। तो आप सभी के लिए मैं एक नई रीडिंग के साथ आ गई हूँ। आज मैं वाटर साइन के लिए रीडिंग कर रही हूँ, जिनका भी जोडियक साइन है cancer, स्कॉर्पियन, Pisces. तो आज की रीडिंग आपके लिए है। देखेंगे आने वाले तीन दिन आपकी लाइफ में कैसे रहेंगे, क्या गुड न्यूज़, सरप्राइज, ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली है इन तीन दिनों में, क्या बदलाव आपकी लाइफ में आ सकेगा इन तीन दिनों में, या क्या चीज़ें आपको इग्नोर करने की ज़रूरत है, एंजल आपको किस तरह से गाइड करना चाहेंगे इन तीन दिनों के लिए। तो देखते हैं गाइस क्या आता है, ठीक है। तो जल्दी से रीडिंग को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आप लोगों के लिए क्या आ रहा है आने वाले तीन दिनों में। तो अगर आपका zodiac sign Cancer, Scorpion, Pisces है तो भी आप ये रीडिंग देखें। अगर आपको जानना है, अगर आप इस, इन जोडियक साइंस के साथ डील कर रहे हैं, अगर आपके पार्टनर का साइन cancer, स्कॉर्पियन, Pisces में से कोई एक है, तो अगर आपको जानना है उनकी लाइफ में क्या हो रहा है तो भी आप ये रीडिंग वॉच कर सकते हैं, ठीक है। और ये रीडिंग वैसे टाइमलेस है, तो कभी भी अगर आप यहाँ तक पहुँचे तो आप डेफिनेटली देखिए। और साथ ही ये जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे, so please keep an open mind, okay. तो अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आ रहा है आप लोगों के लिए। स्कॉर्पियन सीजन तो है ही अभी। Let's see आपकी लव लाइफ, आपका वर्क कैसा रहेगा आने वाले तीन दिनों में, क्या गुड न्यूज़ मिलेगी आपको, क्या चेंजेस देखने को आपको मिलेंगे। Okay, king of swords, Gemini, Libra, Aquarius, okay, and page of pentacles. लगता है कोई पर्सन है जो आपसे माफी मांगने आ सकता है आने वाले तीन दिनों में, या कोई ऑफर लेकर आ सकता है आपके पास, कोई प्रपोजल लेकर आ सकता है, या सॉरी कह सकता है, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि ये पर्सन के पास आपके लिए कोई गिफ्ट हो देने के लिए हो सकता है, या पर ये आने में थोड़ा स्लो है। यस, और कार्ड्स निकालती हूँ मैं, फिर बताती हूँ आपको। टू ऑफ पेंटिकल्स, ओके। तो काफ़ी सोच विचार कर रहा है ये पर्सन कि क्या सॉरी बोल दे, क्या आपके पास आ जाए, ठीक है, क्या थोड़ा रुक जाए, इस तरह की कुछ थिंकिंग है। लव लाइफ तो स्टक है गाइज, ये पर्सन भी आप पर स्टक है और आप भी इस पर्सन पे स्टक हो, दोनों कॉन्टिन्यूसली एक दूसरे के बारे में सोचते हो। ओके, अब कुछ और कार्ड्स निकालते हैं और देखते हैं क्या आता है।
एक कार्ड आ गया है king of pentacles. What happened? पता नहीं गाइस, दो बार कार्ड्स गिर गए हैं। चलो एनीवे anyway, एक और कार्ड आ गया है, star. Okay, wow, the hierophant, wow, queen of, sorry, nine of pentacles and the knight of wands. Career के हिसाब से अगर मैं देखूं तो आपके तीन दिन बहुत अच्छे हैं और बॉटम ऑफ द डेक से भी ना एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। इट मीन्स आप ऑलरेडी काफ़ी हार्ड वर्क कर रहे हो अपने करियर को ठीक करने के लिए, काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स आपने लगाए हैं या आप लगाएंगे इन तीन दिनों में। देखो मुझे तो ना आपके करियर में काफ़ी इंप्रूवमेंट होते हुए दिख रहा है। आप कुछ ऐसी पोजीशन अचीव करने वाले हो जिसमें आपको सम्मान मिलेगा, ठीक है, आपका नाम बढ़ेगा, ऑनरशिप आपके पास आती हुई दिख रही है। आप देख सकते हैं ना किस तरीके से ये एनर्जी यहाँ प्रेजेंट है। किंग ऑफ पेंटिकल्स मीन्स बहुत ही वेल्थी, बहुत ही रिच पर्सन होते हैं ये, बहुत ही स्मार्ट होते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं। तो आपकी एनर्जी कुछ ऐसी ही होने वाली है और इसके साथ साथ ना, इस वेल्थ के साथ साथ आपके पास इंडिपेंडेंस भी आ रहा है। आप काफ़ी फ्रीडम आ रही है, आप अपने लाइफ के डिसीजन खुद से लोगे, ठीक है, ये सक्सेस अचीव करने के बाद। तो आने वाले तीन दिनों में ना ये जो भी आप काम कर रहे हो उसमें आपको प्रोग्रेस मिलने वाला है, ठीक है। काफ़ी इंप्रूवमेंट आपके वर्क एरिया में आपको देखने को मिलेगा क्योंकि आप एफर्ट्स लगा भी रहे हो। मुझे लगता है कि आपका ना कुछ ड्रीम है कि कुछ ड्रीम, आपका कोई ड्रीम जॉब है या कोई ड्रीम कंट्री है जहाँ पे आपको जॉब करना है जाके, तो आप गाइस अपने एफर्ट्स बढ़ाते रहिए, लगाते रहिए, आपको इसमें डेफिनेटली आपकी जो भी विश है ना ये पूरी होगी, हंड्रेड परसेंट पूरी होगी आपके विश, क्योंकि यहाँ पे स्टार कार्ड है और यहाँ से हेरोफेंट का जो कार्ड है ना, आपको डेफिनेटली फेम आ रहा है, नेम आपका बढ़ने वाला है, सब आपको आपके नाम से, आपके चेहरे से आपको रिकॉग्नाइज करेंगे। कुछ ऐसा काम आप करोगे, कुछ बड़ा ही काम आप करने के बारे में सोच रहे हो। और देखो मुझे तो आप लगता है आपने एक्शन ले लिया है ऑलरेडी, या फिर आप ना आगे चलकर एक्शन इन तीन दिनों में हो सकता है कि आप एक्शन लें, ठीक है, अपने फ्यूचर के लिए, अपने करियर के लिए। तो गाइज लव लाइफ में तो मुझे थोड़ा सा दिख रहा है डिले, क्योंकि हैंगमैन का कार्ड है। लव लाइफ आपकी ऐसे ही है, ठीक है, स्मूथ नहीं है। आप दोनों ही स्टक हो अपने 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 पार्टनर पर, ठीक है, अपने यानी कि एक दूसरे पर स्टक हो, आगे भी नहीं बढ़ पा रहे हो लव लाइफ में, और काफ़ी सोचते भी हो लव लाइफ के बारे में, लेकिन कोई सोल्यूशन नहीं मिल रहा है, और काफ़ी स्लो प्रोग्रेस, अगर कुछ प्रोग्रेस है भी ना तो वो भी बहुत स्लो है, बहुत स्लो है, ठीक है, आपको वेट करना पड़ेगा।
क्योंकि मैं कुछ भी ऐसा नहीं बोल सकती और कार्ड्स देखकर भी आपको दिख रहा है कि आपकी लव लाइफ के लिए कैसे कार्ड्स आए हैं, लेकिन आपके करियर के लिए क्या कार्ड्स आए आप देख सकते हैं अच्छे से, ठीक है? तो आपके जो भी डिवाइन मैस्कुलिन कह लीजिए, डिवाइन काउंटर पार्ट कह लीजिए, आपके पार्टनर कह लीजिए, सोलमेट कह लीजिए, ये सोचते हैं आपके आप, आपके पास आए, आपको गिफ्ट दें, आपको सॉरी बोलें, लेकिन आप देख सकते हैं ये एक्शन लेने में कितने स्लो हैं और ऊपर से ये हैंग मैन की पोजीशन में है। तो आपकी लव लाइफ अभी इसी पोजीशन में है और इसमें अभी कोई इम्प्रूवमेंट नहीं दिख रहा है। अगर हो भी रहा है ना तो बहुत स्लो हो रहा है। आप इस टाइम पूरे तरीके से ना इस टाइम अपनी लाइफ पर फोकस कीजिए। देखिए यहाँ से ये टू ऑफ कप्स का कार्ड है, लेकिन अभी आप दोनों का दिल टूटा हुआ है, नो डाउट कि आप काफ़ी ज़्यादा अभी अपनी लाइफ में आप दोनों एक दूसरे के सोलमेट हो सकते हैं। अगर आपकी लाइफ में कोई पार्टनर है जिसका आप बहुत बेसब्री से वेट कर रहे हो, तो देखो ये पर्सन आपकी लाइफ में अब स्टार का मतलब भी ना एक पेशेंस रखना भी होता है, ठीक है। आप पेशेंस रखिए, आपकी ये विश भी पूरी होगी क्योंकि आपके पार्टनर की और आपकी थिंकिंग सेम है, एक दूसरे के लिए सेम सोचते हो, तो इसीलिए ना अभी अपने वर्क पर ज़्यादा फोकस कीजिए, ठीक है, अपनी विशेस पर ज़्यादा फोकस कीजिए। ये लव लाइफ आपकी अपने आप ही ठीक होगी at the right time, okay, तभी ठीक होगी गाइज। तब तक के लिए अपने वर्क एरिया में काम कीजिए मन लगाकर, अपना फोकस पूरा का पूरा वर्क पे रखिए। चलिए तो अब आपकी हेल्थ के बारे में चेक कर लेते हैं, हेल्थ कैसी रहेगी आपकी आने वाले तीन दिनों में। Let's see. Okay, triumph and success, we have fulfilment of wishes and the light. ये स्टार कार्ड अगेन हमारे पास है। गाइस देखो हेल्थ इश्यूज भी ठीक होते हुए दिखेंगे क्योंकि जब आप अपने करियर में अच्छा करोगे ना तो आपका जो मेंटल हेल्थ है वो अच्छी हो जाएगी, ठीक है, जिससे कि आपकी विशेस भी कम पूरी होते हुए मैं देख रही हूँ। ये तिजोरी आपके भाग्य में खुलने वाली है। इट मीन्स मनी आप काफ़ी अट्रैक्ट कर रहे हो, सक्सेस आप अट्रैक्ट कर रहे हो और आपके जो भी हेल्थ इश्यूज है वो भी ठीक हो जाएंगे, ठीक है। कुछ और अगर आता है आपके लिए तो मैं देख लेती हूँ डिवाइन की तरफ से। ओके, डेस्टिनी, आप जो भी काम कर रहे हो ना, ये आपका काम आपको आपकी डेस्टिनी तक लेकर जा रहा है, ठीक है। जो भी आप अपने पर्पस पे काम कर रहे हो या जो भी आप अपनी लाइफ में अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए काम कर रहे हो, ये काम आपका आपका इनर वर्क की तरह वर्क कर रहा है और आप अपनी डेस्टिनी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। इसलिए परेशान ना होकर अपना काम, अपना पर्पस, अपने पर्पस पे काम करते रहिए। जो भी आपकी विशेज़ हैं उसके पीछे भागिए गाइस, अपने गोल्स को, अपनी विशेज़ को चेज कीजिए, इस पार्टनर को चेज मत कीजिए, ठीक है। ये अपने आप आपके पास आ जाएगा। आप अप, आप अपनी विशेज़ को चेज कीजिए, ठीक है, अपने गोल को चेज कीजिए या अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करना शुरू कर दीजिए आप, ठीक है। जितना आपके बस में है आप सेलिब्रेशन कीजिए, अपने इंट्यूशन को फॉलो कीजिए और ये चीज़ें आपके लिए इम्पॉर्टेंट है इस टाइम।
तभी जाके ये घर आपका बनेगा, आपकी मैरिज होगी। क्योंकि अगर अपने पर्पस पे काम करते हो तो अपनी डेस्टिनी की तरफ आगे बढ़ोगे और देन आपको आपके पार्टनर भी मिलेंगे, एक सही टाइम पर आपकी शादी भी हो जाएगी, आपका घर भी बसेगा, ठीक है। ये आपकी इंट्यूशन भी आती होगी आपको इसी इसी तरीके से कि अगर आप अपने काम में सक्सेसफुल हो जाते हैं, ठीक है, तो आप आपके लाइफ के सारे फैक्टर्स में आपको सक्सेस मिलेगा, आपकी शादी भी हो जाएगी और आपका घर भी बसेगा, ठीक है। इस तरह की इंट्यूशन आपको आती होगी। तो और देख लेते हैं कुछ गाइडेंस आपके लिए, ठीक है, तीन दिनों के लिए एंजल क्या बताएंगे आपको। ओके, देखो एंजल तो कह रहे हैं आप अपने वर्क पर ही ज़्यादा फोकस रखिए, ठीक है, अपनी स्टडी पर, अपने वर्क पर। वुमेन होल्डिंग अ कॉइन, ये कॉइन, ये अचीवमेंट आपको अप, अपने हाथों में लेकर आनी है, ठीक है, आपको उस पर काम करना है। वाओ, <laughs> डोर टू वैल्यू, ये मनी आप अर्न कीजिए, अट्रैक्ट कीजिए अपनी लाइफ में काम करके, ठीक है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे कार्ड्स आ रहे हैं आपके वर्क के लिए, ये मनी आप अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है, और पैसा आपके भाग्य में है, आप में से बहुत सारे लोग हैं। ये ब्लॉसमिंग अबंडेंस आपकी है। थ्री नंबर इज इम्पॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है। अगर थ्री नंबर दिख रहा है ना आजकल, तो इट मीन्स डेफिनेटली आपके सपने पूरे होंगे, ठीक है। आप मेहनत भी करोगे और आपके सपने पूरे भी होंगे, ठीक है। तो एंजल आंसर्स देख लेते हैं क्या आ रहे हैं एंजल आंसर्स आपके लिए। ओके, एक आंसर आ गया है, big happy changes, why not, you will receive big happy changes soon in your life. तो ये बिग हैप्पी चेंजेस आपकी लाइफ में आएंगे, हंड्रेड परसेंट आएंगे। अगर आप विश्वास करते हैं तो हम हकीकत में आएंगे, हंड्रेड परसेंट आएंगे, if you believe. And no, तो नो ये किस लिए आया है मैं आपको बता दे देती हूँ। जो लोग जल्दबाजी करेंगे ना उनके लिए नो है, क्योंकि सक्सेस एकदम से नहीं आती है, वो धीरे धीरे आती है, ठीक है। उनके लिए नो हो सकता है जो पेशेंस ना रखें, ठीक है। और रोमांस भी अभी एकदम से नहीं आएगा आपकी लाइफ में, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन यस आपका जो वेल्थ है ना वो इम्प्रूव हो जाएगा, वेल्थ ही हो जाएंगे आप। और आप ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कीजिए, अपनी नॉलेज को एनहांस कीजिए और आप अपने काम में सक्सेसफुल होते हुए दिख रहे हो मुझे। तो आने वाले तीन दिन बहुत अच्छे हैं आपके वर्क एरिया में, बट लव लाइफ में कोई खास इंप्रूवमेंट नहीं होगा, बट इट्स ओके, होता है। आप एक चीज़ पर ही ध्यान लगाइए एक टाइम पे, एक से ज़्यादा चीज चीज़ चीज़ों पे ध्यान लगाना भी ठीक ठीक नहीं है, ठीक है। एक एक फैक्टर को ठीक कीजिए, फिर दूसरे फैक्टर के बारे में सोचना, ओके। तो guys this is your reading, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।